स्वागत है दोस्तों आपका हमारी एकेडमी में। हम बात कर रहे हैं डेट ऑफ बर्थ कैसे निकालनी है। दरअसल क्या होता है कि फॉर्म फिलअप करने के लिए हमें डेट ऑफ बर्थ जो है, कितने वर्ष हैं, कितने माह हैं और कितने दिन हैं, ये बताना पड़ता है बहुत तरीके के फॉर्म भरने के लिए। काफ़ी साथ साथी इसमें दिक्कत कर जाते हैं, उन्हें दिक्कत हो जाती है कि कैसे हम अपनी डेट ऑफ बर्थ निकालें। तो आज हम बड़ी आसानी से, आप बने रहिए, बड़ी आसानी से हम सीखेंगे डेट ऑफ बर्थ निकालना। जिसे नहीं आता है वो बड़ी सिंपल तरीके से सीख लेगा। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। माना कि हम किसी कोई डेट ऑफ बर्थ ले लेते हैं, किसी की डेट ऑफ बर्थ है पंद्रह नौ उन्नीस सौ इक्यासी, ये किसी की डेट ऑफ बर्थ है, मान लिया। ये है जन्म तिथि, ठीक है ना, ये है जन्म तिथि, जिस वर्ष जन्म हुआ है उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ है, नौवें महीना सितंबर के महीने में और पंद्रहवें दिन पे। और माना कि उसकी एज निकालनी है 1 जुलाई 2020 को, इस दिन बताना है कि आपको कितने वर्ष हैं, कितने साल हैं, बड़ी आसानी से हम निकाल सकते हैं। ठीक है साथियों, तो करना क्या है कि जो डेट ऑफ बर्थ है वो नीचे से लिखेंगे, क्योंकि जाहिर तौर पर वो छोटा होगा, इक्यासी कम होगा, 2020 ज़्यादा होगा। तो अपनी डेट ऑफ बर्थ नीचे लिखनी है और जिस डेट को निकालनी है वो ऊपर लिखनी है, और ठीक दिन के ऊपर दिन लिखना है। जो हमारा डेट ऑफ बर्थ है, जो दिन है, उसके ऊपर जिस दिन को निकालनी है वो रखना है। जो महीना है हमारा उसके ऊपर जो जिस महीने को निकालनी है वो लिखना है, और जिस वर्ष हमारी है उसके ठीक ऊपर जिस वर्ष में निकालनी है। अगर बड़ा है तो, अगर छोटे में निकालनी है, छोटे में तो निकालेंगे ही नहीं, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा इक्यासी से ज़्यादा ही होगा तो ट्वेंटी ट्वेंटी ऊपर आएगा। अब सॉल्व कैसे करना, बड़ा आसान से। ये है आपका, ये है वर्ष, कौन सा वर्ष, ईयर, ये है माह, महीना, ये है दिन। यानी अगर किसी की आयु पंद्रह नौ उन्नीस सौ इक्यासी है तो उसको एक सात दो हजार बीस को कितने दिन, कितने माह और कितने वर्ष हो जाते हैं ये निकालना है। तो इसके लिए सिंपल तरीका है, क्या करेंगे हम यहाँ से घटाएंगे, क्योंकि बड़ा ये है, इससे घटाएंगे हम, लेकिन कैसे, ध्यान दें ऊपर के सारे डिजिट बड़े होने चाहिए नीचे से, ध्यान दें दिन भी ऊपर का बड़ा होना चाहिए, महीना भी ऊपर का बड़ा होना चाहिए, और वर्ष तो ऊपर का होगा ही होगा बड़ा। तो ध्यान दें 2020 बड़ा है 1981 से, लेकिन यहाँ पे माह सात है और यहाँ पे नौ है, तो इसको हमने बड़ा करना है। कहाँ से होगा बड़ा, एक साल यहाँ से ले लेंगे, एक साल ध्यान रखना, एक साल हम यहाँ से ले लेंगे पूरा, क्योंकि पूरा साल लेंगे लेंगे तो तो दीजिए देखिए अगर एक साल हमने यहाँ ले लिया तो एक साल यानी बारह महीने में बदलेंगे उसे, बारह महीने, तो बारह महीने अब जो जाके यहाँ पे हो जाएगा कितना, बारह और सात उन्नीस महीने यहाँ पे हो जाएगा। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, 2019, क्योंकि एक साल हमने इधर ले लिया है। ध्यान दें, एक साल हमने इधर ले लिया है और अब यहाँ पे वो 2019 हो गया, 12 महीने 7 महीने में जुड़ के 19 महीने हो गए, 12 प्लस 7 19। अब ध्यान दीजिए ये बड़ा हो गया है लेकिन ये अभी भी छोटा है, तो इसको क्या करेंगे, इसको भी बड़ा करेंगे। कैसे बड़ा करेंगे, महीना लेंगे एक पूरा, एक पूरा महीना लेंगे इससे। तो यहाँ पे जो महीना लेंगे, यहाँ पे तो 30 दिन लेंगे पूरा, क्योंकि दिन में बदलना पड़ेगा ना, ये दिन है। और यहाँ पे 18 महीने हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। और 30 दिन जब एक में जुड़ेंगे तो ये 31 दिन हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। इस तरीके से अब ऊपर के सारे डिजिट हमारे बड़े हो गए हैं, अब हम बड़े आसानी से इसे घटा सकते हैं। तो देखिए उन 2019 9 में से एक घटेगा तो आएगा 8, ध्यान दीजिएगा, 9 में से एक घटेगा 8, तो ध्यान दीजिएगा 11, यहाँ पे क्या होगा, एक है, एक में से तो 8 घट नहीं सकता, तो यहाँ से एक लेंगे, यहाँ भी 0 है तो यहाँ से लेंगे एक, ये 10 हो जाएगा, ठीक है ना, ये 10 हो गया, 10 में से फिर यहाँ चाहिए तो यहाँ पे 9 हो गया, ठीक है ना, तो 11 हमारे पास बचा है, तो 11 में से 8 गया 3, 11 में से 8 गया 3, 38, 18 में से 9 गया 9, 31 में से 15 गया 16, 11 में से 5 गया 6, 2 में से 1 गया 1। तो साथियों ये है डेट ऑफ बर्थ, बड़ी आसानी से हम निकाल सकते हैं। यानी किसी की आयु 15/9/1981 है, ठीक है ना, और ए, एक जुलाई, 1 जुलाई 2020 को उसकी डेट ऑफ बर्थ निकालनी है, तो उसका तरीका ये है, ठीक है, बड़ा आसान है। ये वर्ष हो जाएंगे, इतने वर्ष आयु होगी, इतने माह होगा और इतने दिन होगा, ध्यान दीजिएगा। बड़ा सिंपल है, बड़ा आसान तरीका है। एक।